आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन लेक्पिस फ्राय जिसके लिए हमने लिया है 500 ग्राम चिकन मसालों में हमने लिया है एक चमच लाल मिर्च पाउडर एक चमच धनिया पाउडर एक चमच गरम मसाला पाउडर एक चमच अधरक लहसुन का पेस्ट और आधा निम्बू एक कप म साथी में हमने लिया है चिंग्स का रेट चिली सॉस चिकन में हम मैरिनेशन के लिए आदा चमच अद्रक लेसुन का पेश्ट दाल लेंगे आदा चमच लाल मिर्च पाउडर दालेंगे और आदा निम्बू दाल कर इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे नमक स्वाद अनुसार दाल कर इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद लगबग हम इसे 25 से 30 मिनेट तक मैरिनेट करने रख देंगे लगबग 30 मिनेट बाद हम इस चिकन में सारे मसाले एड़ कर लेंगे अब हम इसमें कॉन फ्लोर एड़ कर लेंगे और साथ ही में हम इसमें मैदा भी आड़ कर लेंगे इस से चिकन को अच्छी बाइंडिंग मिलेगी और थोड़ा सा चिली सॉस दाल कर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें फूड कलर एड़ कर लेंगे जिसे हम जिलेवी का रंग भी कहते हैं अब हम एक पैन में तेल गरम कर लेंगे जब तेल गरम हो जाए तो एक एक करके चिकन के पीस हम इसमें डाल देंगे इसे हम लगबग 5-7 मिनित तक हाई फ्लेम पे फ्राय कर लेंगे उसके बाद 2-3 मिनित तक मीडियम फ्लेम पे फ्राय करेंगे ताकि ये अंदर से कच्छा ना रहे जब ये चिकन एक साइट से अच्छी तरह से फ्राय हो जाए तो उसे हम पलट लेंगे और दूसरे साइट से भी फ्राय कर लेंगे हमारा चिकन रेडी हो चुका है अब हम इसे एक प्लेट में सर्फ कर लेंगे आपको हमारी रेसिपी कैसे लगी कमेंट में जरूर बताईए अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए और ऐसे ही और वीडियोस पाने के लिए बैल आइकन दबाना ना भूले काल मार सब्सक्राइब को हमारे ऑल हमारे रेजार 1967 अबको हमध वीडियोस